नमस्कार, मैं kapish singla आप सभी का स्वागत करता हूं आज के dailylegalnews में। आज हम बेसिकली एक न्यूज की बात करेंगे जो कि है uttarakhandhighcourt की। इस न्यूज में आज हम एक डिबेट की तरह इस बात को समझेंगे, एक कॉन्सेप्ट क्लैरिटी लेंगे कि एक टॉपिक को डिस्कस करने की बेसिकली कोशिश करेंगे आज कि एक कोरोना काल में जहां हम लोगों को यह गाइडेंस दी जा रही है कि आप घर में रहें, घर से बाहर ना निकलें, वहीं पर सरकार इस बात को भी अलाउ कर रही है कि आप मंदिरों में ट्रैवल कर सकते हैं, जिसका एक लाइव एग्जांपल हमारे पास आया uttarakhandhighcourt में, जो कि kedarnath केस को लेकर था। kedarnath kedarnath के द्वार अब खोल दिए गए हैं, वहां पर दर्शन करने के लिए यह बताया जा रहा है कि पब्लिक जा रही है। वहां द्वार खोले हैं, वहां पंडित गए हैं, पंडित वहां पर पूजा पाठ कर रहे हैं। और दूसरी तरफ uttarakhandhighcourt ने यह भी कहा कि जहां हमने पहले कुंभ के मेले को परमिशन दी थी, वहीं अब उसी में भी इतने ज्यादा कोरोना केसेस आए हैं। ऐसा इंटरनल रिपोर्ट्स कुछ ऐसी हैं, बहुत सारी बातें हैं जहां से ये निकल कर आता है कि 90% से ज्यादा जो कुंभ के मेले में गए थे वो कोरोना पॉजिटिव निकले हैं। 90% से ज्यादा। आप ये देखिए कितना बड़ा रेशो है। वहां लाखों की जनसंख्या में लोग गए थे और वहां पे कोरोना उनको हो गया। बाकायदा वहां पर जाने के लिए रूल बनाया गया था कि आपके पास कोरोना नेगेटिव की रिपोर्ट होनी चाहिए, लेकिन फिर भी नेगेटिव होने के बाद भी जो पब्लिक वहां पर गई वहां पर उन्हें कोरोना हो गया। देखिए कितनी जल्दी ये स्प्रेड होता है। और वहीं दूसरी तरफ उत्तराखंड ने यही बात कोट करते हुए, यही बात को गौर करते हुए कि हमने पहले जो ये क-, अ, कुंभ के मेले को परमिशन दी, वहीं दूसरी तरफ हम अब kedarnath को परमिशन दे रहे हैं, तो ये बिल्कुल भी ठीक नहीं है। uttarakhandhighcourt ने इस बात को गौर करते हुए कहा कि स्टेट इस बात का जरूर ध्यान रखे, बहुत ज्यादा मेजर्स ले इस बात को लेकर कि वहां पर ये कोरोना ना फैले, क्योंकि वहां पर देखिए जो uttarakhandhighcourt में ये जो केस चला, ये बात हुई, तो वहां उत्तराखंड के चीफ जस्टिस और एक और जज जो बैठे, डबल, डबल जज बेंच बैठा था वहां पर, तो उन्होंने ये बात गौर की। उन्होंने बताया कि उनके पास एक वीडियो आई जहां उस वीडियो में ये क्लियरली विजिबल होता है कि जो वहां पब्लिक है उसमें सोशल डिस्टेंसिंग का बिल्कुल भी नॉर्म्स नहीं है और कोई भी कोरोना के लिए जो प्रोटोकॉल्स हैं वो फॉलो नहीं हुए। और जिसको देखते हुए वहां हाईकोर्ट ने बिल्कुल स्पष्ट लग रहा है हाईकोर्ट को, और वहां पर आम आदमी को भी बिल्कुल साफ, उस अगर वीडियो को देखें आप तो आपको साफ दिखेगा कि जो कोरोना का प्रोटोकॉल है, जो कहा गया है कि पहले 2 गज की दूरी था, लेकिन अब क्या कह रहे हैं 6 फुट की दूरी होनी चाहिए, तो वो 6 फुट की तो छोड़िए, अब 3 इंच की भी दूरी नहीं थी पब्लिक में, इतना बिल्कुल पास पास खड़े थे वो लोग। तो अब देखिएगा उस बात को देखते हुए हाईकोर्ट कहता है कि आप उसको कैसे रोक सकते हैं।
तो उसी बात को लेकर हाईकोर्ट कहती है सरकार को कि आप अपने मेंबर्स को वहां सिचुएशन पर भेजिए, हेलीकॉप्टर का उनके लिए चॉपर का इंतजाम कीजिए और वहां पर जाके वो इस चीज पर ध्यान दें, इस चीज को पूरा सर्वे करें कि कैसे वहां पर इस चीज का कंट्रोल हो रहा है। उत्तराखंड में यह बहुत ही बड़ा केस हुआ है। अब देखिएगा जितने भी सुप्रीम कोर्ट में केसेस चल रहे हैं, हाई कोर्ट में केसेस चल रहे हैं, बेशक वो दिल्ली हाई कोर्ट हो, uttarakhandhighcourt हो, महाराष्ट्र हाई कोर्ट हो, केरला हाई कोर्ट हो, कर्नाटका हो, जहां मर्जी आप ले लीजिए, जहां मर्जी आप ले लीजिए, किसी भी हाई कोर्ट में हर रोज कभी ऐसा नहीं हुआ कि कोरोना का केस वहां डिस्कस ना हुआ हो। या तो कोरोना के पेशेंट से रिलेटेड केस है, या कोरोना में वैक्सीन लग रही है उससे रिलेटेड केस है, या कोरोना में हो रहे एग्जाम से रिलेटेड केस है, या कोरोना में हो रहे कोई और गलत कामों से रिलेटेड केस है। लेकिन केसेस हैं किस पर? सारे के सारे सरकार से रिलेटेड हैं कि सरकार ने क्या मेजर्स लिए हैं। देखिए कोर्ट्स क्या कर सकती है, कोर्ट सिर्फ एक डायरेक्शन दे सकती है सरकार को करने के लिए। करना किसने है? आप लोगों ने, हमने और सरकार ने। हम सबको मिलकर करना है ये सब कुछ, हम सबको मिलकर ही ये सारा कुछ कंट्रोल करना है। अगर हम मिलकर इस बीमारी से लड़ेंगे तो ही हम बच पाएंगे। अगर मान लीजिए एक बात लेकर चलते हैं कि सरकार ने अब आंकड़े जो है कम दिखाने शुरू किए हैं, अब आंकड़े कम आ रहे हैं हमारे पास डेली कोरोना के। पहले सवा चार लाख तक चले गए थे, लेकिन अब 3 लाख के आसपास रह गए हैं। पौने तीन लाख भी हैं, ढाई लाख शायद नहीं है, लेकिन पौने तीन लाख, तीन लाख के आसपास केसेस हैं। तो लेकिन जो डेथ रेशो है वो नहीं घट रही, डेथ रेशो बल्कि बढ़ ही रहे हैं। तो इससे क्या दिखता है? इससे यही क्लियर विजिबल होता है कि कोरोना के पेशेंट्स बेशक कम आ रहे हैं, लेकिन ऐसा नहीं है कि पेशेंट्स कम आ रहे हैं तो डेथ्स भी कम हो रही हैं, डेथ बल्कि ज्यादा हो रही हैं। तो इस बात का हमें खुद से ध्यान रखना है कि जो कोरोना का है उसे हम प्रोटोकॉल फॉलो करें। इसी बात को लेकर uttarakhandhighcourt ने बहुत ही स्ट्रिक्टली कहा है कि सरकार जो है इसके ऊपर वर्क करे और जो सरकार है वो सारे मेजर्स ले और इस चीज का पूरा ध्यान रखा जाए कि जो कुंभ के मेले में एक्टिविटी हुई है वो दोबारा से kedarnath के वहां मंदिर में ना हो। और वहां पर उन्होंने हाईकोर्ट ने क्लियरली कहा है कि मान लीजिए जैसे कि 24 जो पुजारी हैं वहां पर काम करते हैं, अगर उनको कोरोना हो गया तो उसके लिए कौन जिम्मेदार होगा। इन कुछ बातों का ध्यान रखते हुए हाईकोर्ट ने स्टेट के ऊपर डायरेक्शंस दी हैं। देखा जाएगा कि अब सरकार इसके ऊपर क्या एक्शन लेती है। मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि मैं आप सभी के लिए डेली लीगल न्यूज और लीगल टॉपिक्स, लीगल सब्जेक्ट्स, ये सारी डिटेल्स आपके लिए लेकर आता रहता हूं। वीडियो पसंद आई है तो इसको लाइक जरूर कीजिएगा। अगर आपका कोई भी सजेशन हो मुझे आप कमेंट सेक्शन में दे सकते हैं। नमस्कार।